Uh. Yeah. Uh.
Hello everyone, I am Jaybird and you are watching SgTrader. आज का OPTION CHAIN का डेटा और जो आज का हमारा NIFTY का 5 मिनट का चार्ट है वो एक सजेस्ट कर रहा है कि यहाँ पे कंफ्यूजन है बायर और सेलर दोनों में कि इस लेवल से हम यहाँ से क्या ऊपर को ब्रेकआउट जाएंगे 17,800 या फिर हम 17,300 जाएंगे। आगे हम यहाँ पे OPTION CHAIN की मदद से देखेंगे कि किस लेवल के बाद में और चार्ट में कहाँ से हमें ब्रेकआउट मिल सकता है और कौन से लेवल से ब्रेकडाउन मिल सकता है। BANKNIFTY कंपेयर टू NIFTY के हिसाब से काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। NIFTY में अभी भी कुछ सेक्टर है जो यहाँ पे NIFTY को नीचे खींच रहे हैं, वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ दोस्तों के साथ शेयर करना और लाइक करना। तो आज का जो NIFTY 50 का क्लोजिंग हुआ है 17,622 हुआ है। इसका जो रेजिस्टेंस है 640 से 649 के आसपास इसका रेजिस्टेंस है। आज यहाँ पे हमने 2-3 बार ट्राई किया, पर जो हमारा हमने लास्ट टाइम यहाँ पे जो, अ, फ्राइडे को हमने जो स्टडी किया था उसी की रेंज के अंदर वो एक यहाँ पे सप्लाई जोन के आसपास ही यहाँ पे पूरा दिन बिता दिया। फर्स्ट जो हाफ में आया था अच्छा सा पुल बैक, उसके बाद में कंसोलिडेशन में निकाल दिया है। ओपन इंटरेस्ट माइनस 2.7% हुआ है, पीसीआर कम हुआ है 0.94 हुआ। और यहाँ पे अगर देखते हैं तो शॉर्ट कवरिंग दिखाई दे रही है, 14.9% रोल ओवर है। अभी के हिसाब से वीवैप है 17617, उसी के जस्ट हम अबोव क्लोज हुए हैं दोस्तों। BANKNIFTY 40,904, ये अगर 41,000 के ऊपर क्लोज आता तो कल हम यानी ओपनिंग में ही हम यहाँ से एक बाइंग ले सकते थे। अभी हमें यहाँ पे देखना है कि हमारा फर्स्ट ओपनिंग कैसा होता है, क्योंकि जो इम्पोर्टेंट लेवल है 41,160 का लेवल बहुत ही इम्पोर्टेंट है। 1.3% ओपन इंटरेस्ट बढ़ा है, लॉन्ग बिल्डअप, पीसीआर 0.85। अभी जो वीवैप है 41,000 है, जिसके हम 100 पॉइंट नीचे क्लोज हुए हैं। आज का अगर हम ट्रेड का देखें तो दो ट्रेड, अ, काफ़ी अच्छे हुए थे। जो बोलते हैं ना कि जिसको आपको सुकून होता है कि आपने जो स्टडी किया है वैसा चला था। तो एक स्टॉक था, हमने मॉर्निंग से मैं इसको मॉनिटर कर रहा था, इंडियन एनर्जी का जो आई एक्स है उसको। ये लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट था। फर्स्ट यहाँ पे ये लेवल पर जब यहाँ से रिजेक्शन लेने लगा तब यहाँ पे मैंने ग्रुप में बताया था कि ये लेवल के बाद में हमें एक फॉल मिल सकता है। तो आप देखोगे उसके बाद में एक कंटिन्यूएशन फॉल आया था। तो एक चार्ट सेटअप काफ़ी अच्छा सा था। सिमिलर आपको NIFTY में भी देखने को मिल रहा है कि एक फॉल आने के बाद कंसोलिडेशन हुआ और फिर ब्रेकडाउन हुआ। कल मैंने एक शॉर्ट वीडियो भी बनाया था जिसका यहाँ पे है कंटिन्यूएशन जो ट्रेंड रहता है उसका है। तो अगर आप यहाँ पे NIFTY को भी देखोगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि अभी यहाँ पे कंटिन्यूएशन ट्रेंड मिल सकता है कब, जब हम यहाँ पे ब्रेकडाउन दे दें। अभी आज का दिन पूरा यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ है, जो आप यहाँ पे देख सकते हो R S I, A D X सब न्यूट्रल है, तो यहाँ पे कोई ट्रेड नहीं है, पर हाँ ब्रेकडाउन होगा तो ट्रेड कंफर्म मिलेगा। अदानी का भी काफ़ी अच्छा था आज, क्योंकि मैंने मेरे दोस्त के साथ शेयर भी किया था कि यहाँ पे ट्रैप हो सकते हैं शॉर्ट, क्योंकि सबको लग रहा है कि यहाँ पे काफ़ी ऊपर चला गया है, अब इसका हमें पुट लेना चाहिए, हमें शॉर्ट करना चाहिए। ये स्टॉक ऐसा है कि हमें शॉर्ट अभी नहीं करना चाहिए जब तक ये हमारा NIFTY फिफ्टी में इंक्लूड हो जाता है, उसके बाद में हम देखेंगे कोई पैटर्न बनता है, क्योंकि यहाँ पे जितने शॉर्ट होंगे उतना ट्रैप करके ऊपर जाएगा। तो हमने भी यहाँ पे लॉन्ग किया था, काफ़ी अच्छा सा प्रॉफिट इसमें मिला था। अब अगर इसका हम डेली चार्ट देखते हैं NIFTY BankNIFTY, तो आप तो यहाँ क्या देखने को मिल रहा है कि हम यहाँ पे फर्स्ट देखते हैं कि NIFTY का चार्ट। तो NIFTY आपको काफ़ी अच्छा सा यहाँ पे लोअर एंड से एक हैमर कैंडल बनाता हुआ दिख रहा है, पर इसका जो प्रॉब्लम क्या है कि ये जो ट्रेंड लाइन है, लास्ट टाइम हमने कंसोलिडेशन किया था, आज फिर से हमने रेजिस्टेंस फेस किया है। ये एक ऐसा कैंडल है जहाँ से अगर हम यहाँ पे 530 के नीचे सस्टेन करते हैं तो फर्दर डाउन जा सकते हैं, क्योंकि अभी जो हमारा यहाँ पे क्लोजिंग हुआ है वो मेक और ब्रेक की जगह पे हमारा क्लोजिंग हुआ है। BankNIFTY अगर देखते हैं तो थोड़ा यहाँ पे पॉजिटिव है, पर यहाँ पे भी दूसरी चीज़ क्या है, आपको doji candle back to back दो दिन हमें देखने को मिली है। ये है कि हमारा यहाँ पे ट्रेंड लाइन से अभी ये ऊपर है, इसको आगे ऊपर जाना है तो ये जो रेड कैंडल का जो क्लो उसका हाई था, यानी ओपनिंग के आसपास जो था 40,977, यानी कि अभी जो पॉइंट है वहाँ से 80 पॉइंट ऊपर, उसके ऊपर सस्टेन करता है तो हम यहाँ से पहला टारगेट हमारा कौन सा आएगा, ये जो कैंडल है उसका लो जो है यहाँ पे 41,153, जो आज भी हमने यहाँ पे एक अटेम्प्ट किया था। तो आपका फर्स्ट टारगेट तो वही रहेगा। जब उसके ऊपर सस्टेन करेंगे तब हम यहाँ पे फर्दर ऊपर जाएंगे, जो है 460 तक हम जा सकते हैं। तो BankNIFTY में काफ़ी अच्छा सा यहाँ पे पोजीशन बना हुआ है और NIFTY में थोड़ा वीकनेस है। अब स्टॉक की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे है icicibank. icicibank का यहाँ पे ये जो ब्रेकआउट था उसके बाद में हमने एक काफ़ी अच्छा सा ओपन इक्वल टू लो के हिसाब से कैंडल बनाया था, विथ वॉल्यूम था वो। आज हमने तीन back to back red candle दिया है। आज का कैंडल भी यहाँ पे एक बेरिश कैंडल है। ये लो जब ब्रेक करता है 898, हायर चांस है यहाँ पे ये यहाँ पे फर्स्ट जाएगा 890 से 885 तक यहाँ जा सकता है। तो icicibank को शॉर्ट कर सकते हो। सेकंड है हमारा infy. infy को यहाँ से जैसे ब्रेकडाउन हुआ था 50% फिबोनाची रिट्रेसमेंट से, अब यहाँ पे ये जो सपोर्ट है उसी के पास में हमें इनसाइड बार कैंडल बनता हुआ दिखा है। इसको भी शॉर्ट कर सकते हो, जैसे आज का लो निकलता है आपका एटलीस्ट फर्स्ट टारगेट यहाँ पे सेवन ज़ीरो होना चाहिए। अच्छा लंबा टारगेट आपको स्विंग ट्रेड कब बनेगा, जब ये लेवल है 68, उसके नीचे एक दिन का क्लोजिंग आपको मिल जाएगा। यहाँ पे फर्दर डाउन हो सकता है, वो भी कितना हो सकता है यहाँ पे ऑलमोस्ट अराउंड लाइक सिक्सटी फाइव पॉइंट के आसपास आपको फॉल मिलेगा, तो वो कहीं पे जाके आएगा 1305 टारगेट के आसपास। पीडी लाइट, पीडी लाइट ने सपोर्ट लिया है यहाँ पे। हमने लास्ट टाइम इसको कवर किया था कि ये जो कैंडल है उसी के आसपास अभी कंसोलिडेशन के बाद जैसे ब्रेकडाउन होता है हम शॉर्ट करेंगे। ये कैंडल में आपको फिर से ध्यान में रखना है, ये जो लेवल है 2788 उसके नीचे आपको फिर से शॉर्ट करना है। आपका टारगेट नेक्स्ट रहेगा यहाँ पे 2746 से लेके यहाँ पे 2700 तक जा सकता है, तो पीडी लाइट को भी शॉर्ट करना है। फिर आएगा यहाँ पे SBI। आज मेरा जो ग्रुप है मैंने वहाँ पे शेयर किया था, मेरा एक जो स्कैनर है Silent Sea Indicator का, वहाँ पे बताता है कि कौन-कौन से स्टॉक आज हमें बाय में रखने हैं। तो वहाँ पे काफ़ी अच्छा सा स्टॉक जो आज थे, Axis, SBI, bank of Baroda था, अंबुजा सीमेंट था, वो काफ़ी अच्छा सा चला, अपर सर्किट भी लगाया था। तो वो वहाँ से इंडिकेटर के स्कैनर है वहाँ से मिल जाता है। तो SBI काफ़ी अच्छा आप देख रहे हो क्लोजिंग हुआ है। यहाँ पे बुलिश एंगल्फिंग कैंडल हुआ है क्लोज और हाई के आसपास क्लोज हुआ है। तो अब आपको लॉन्ग कब करना है दोस्तों, तो ये जो फर्स्ट कैंडल का हाई है five seventy four point eighty five, तो five seventy five point sixty के ऊपर निकलता है तो अब आप लॉन्ग करोगे ये स्टॉक को। आपका ऊपर में टारगेट होना चाहिए एटलीस्ट यहाँ पे 582 से लेके 585। OPTION CHAIN हम देखते हैं यहाँ पे, तो OPTION CHAIN में जैसे आपने थंबनेल में भी देखा कि OPTION CHAIN सजेस्ट कर रहा है मिक्स डेटा, जो आपको यहाँ से फर्स्ट जो आपका ग्लिम्स आता है वहाँ से आपको पता चलेगा कि इन द मनी भी यहाँ पे एग्जिट हो रहा है, यहाँ पे भी आप देखोगे इन द मनी एग्जिट हो रहा है। पर इसकी अच्छी चीज़ क्या है कि 17,500 आज भी यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट बढ़ा हुआ है जो हमें सपोर्ट दे रहा है। आज भी फर्स्ट टिक आया था, क्योंकि मार्केट क्या करता है कि कल एक फॉल आया था तो दिमाग में क्या रहता है जो नए ट्रेडर है कि आज भी हमें बड़ा ट्रेड मिलेगा, तो मार्केट उस टाइम पे ट्रैप करता है। तो फर्स्ट कैंडल जैसे ही नीचे आया 475 से उसने रिवर्स ले लिया, 480 सपोर्ट था, 474 से इसने रिवर्स लिया, हाई भी बनाया और लो भी एक ही पाँच मिनट के कैंडल में सब कर दिया उसने। तो वहाँ वहाँ पे उसने रेंज बना दिया फर्स्ट में ही कि मैं आज इसके अंदर ट्रेड करूँगा। तो आपको यहाँ पे सपोर्ट मिल गया। दिन के दौरान आपको 550, 600 और 650 यहाँ पे आपको ओपन इंटरेस्ट बढ़ता हुआ दिखा है। तो अब जब तक ये 500 लेवल के नीचे नहीं जाता है आपको फ्रेश शॉर्ट नहीं मिलेगा। ऊपर में क्या है, आपको यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे सब और कॉल राइटर एग्जिट हो रहा है। अगर यही चीज़ यहाँ पे जैसे इन द मनी होता 500 के आसपास ओपन इंटरेस्ट बढ़ता तो हम कह सकते हैं कि नहीं, हमारा ट्यूसडे फिर से नीचे जाएगा। अब हमें यहाँ पे कल का डेटा देखना पड़ेगा। तो अभी के डेटा के हिसाब से आपका जो यहाँ पे रेजिस्टेंस है वो कौन सा है, 800 का, क्योंकि वहाँ पे अभी थर्ड हाईएस्ट OI खड़ा हुआ है 67, 64 एंड 53, और वो एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है क्योंकि लास्ट टाइम भी हमने वहाँ से ही बाउंस लिया था।
तो अभी के डेटा के हिसाब से कंफ्यूजन है, कल का हमें बेस्ड ऑन Price Action ही हमें कल ट्रेड करना है। अब देखते हैं हम इंट्राडे में बाय Price Action कैसे ट्रेड कर सकते हैं। तो लास्ट टाइम हमने ये शेयर किया था कि ये जो रेंज है वो हमारे लिए एक सप्लाई जोन बना रहेगा। तो आज भी देखा आपने कितनी बार अटेम्प्ट किया पर एक भी बार इसने क्रॉस नहीं किया हुआ है। और ये लेवल जो है वो अगर आप यहाँ से फिबोनाची लगाते हो, यहाँ से जो फॉल आया था तो उसका जो लेवल कहीं पे बन रहा है 61% से 50, यानी कि ये जो है एक रिजेक्शन लेवल रहता है। जब भी ट्रेंड कंटिन्यू रहता है उसको अगर ट्रेंड को कंटिन्यूएशन करना है तो वो ज़्यादातर 61% जो फिबोनाची रहता है वहाँ से एक रिवर्सल मिलता है। इसके ऊपर ब्रेकआउट देता है तो इसका हाई चांस है कि वापस जहाँ से इसने गिरना चालू किया था वहाँ तक जा सकता है, जो है करीबन 17,820। आपके लिए ट्रेड बहुत ही आसान हो जाएगा अब, क्यों? क्योंकि आपके लिए यहाँ पे एक लेवल मिल गया है। जिस भी साइड ये लेवल ब्रेक करता है आपको 50 टू 60 पॉइंट ईजी मिलेगा। तो मार्केट अगर यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है और ये हाई को ब्रेक करता है, जिसका हाई है 663, दो तीन पॉइंट छोड़ के 667 लगा लो, तो 17,667 के बाद आपको यहाँ पे लॉन्ग करना है। फर्स्ट टारगेट आपका 720, सेकंड टारगेट 800। ऊपर की साइड काफ़ी अच्छा सा है यहाँ पे। trend continuation अगर करते हुए हम तो आपको नीचे ट्रेड मिलेगा। तो नीचे में आपका फर्स्ट टारगेट फर्स्ट टारगेट आएगा 530, 530 के बाद हमारा 480 सेकंड टारगेट रहेगा। तो ये कंफ्यूजन जोन में बीच में कहीं पे भी ट्रेड मत लेना। banknifty अगर याद है तो आपको हमने यहाँ पे ये एक फ्लैग पैटर्न बनाया था और ये जो पैरेलल ट्रेंड लाइन रहता है ज़्यादातर ये क्या करता है कि जहाँ पे दोनों उसका support and resistance है उसको यहाँ पे ज़्यादातर ये अटेम्प्ट करता है, यानी वहाँ तक जा जाना है। आज क्या किया मार्केट ने, फर्स्ट अटेम्प्ट में लोअर एंड को टच किया, जैसे ही सेंट्रल लाइन को ब्रेकआउट दिया यहाँ पे अपर एंड को टच किया। मैंने आपको ग्रुप में भी बताया था कि 920 के ऊपर सस्टेन करता है तो हमें 150 तक का पॉइंट मिलेगा, जो हमने यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा मूवमेंट देखा। वापस इसने अभी आके यहाँ पे रिटेस्ट किया है। अच्छी चीज़ यह है कि बैक टू ये जो पैरेलल लाइन है उसी के अंदर नहीं गया हुआ है, तो जब तक इसके ऊपर है हायर चांस है ऊपर की साइड जा सकता है। तो अब यहाँ से जब ऊपर जाएगा तो आपको क्या करना है, आपका बाय कब बनेगा, जो मैंने अभी आपको बताया 157 वाला वही लेवल 157 लेवल के बाद आपको लॉन्ग में बैठना है, वहाँ पे आपको 200-300 पॉइंट ऊपर की साइड ट्रेड मिलेगा। तो इस लेवल के बाद हम यहाँ पे <clears throat> ऊपर जाएंगे, तब क्या होगा, आपका ये जो फ्लैग है उसका यहाँ पे टारगेट भी ये वाला आएगा जो है 844। तो आपको जो लॉन्ग बनाना है काफ़ी अच्छा सा लॉन्ग बनेगा यहाँ से। तो <clears throat> आपका फर्स्ट टारगेट रहेगा यहाँ तक का, यानी कि 460 से लेके 500 का आपका फर्स्ट टारगेट, सेकंड आपका 800 टारगेट। नीचे में आपको ट्रेड अभी कहाँ मिलेगा? नीचे में क्या होगा कि यहाँ से जो बाइंग हुआ है वो यहाँ पे कब एग्जिट होंगे, जब ये फर्स्ट कैंडल का आप देख रहे हो जहाँ पे ओपनिंग है nine nine six six nine six sorry, उसके नीचे आप यहाँ पे सिक्स एटी लगा लो। तो जैसे ही four forty thousand six eighty break करेगा, हायर चांस होगा ये वापस नीचे आएगा, तो उसी के बाद में आपको शॉर्ट लेना है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.